तो हेलो एर्वीवन फिर से स्वागत है मेरे चैनल पे तो आज हम लोग बात करने वाले हैं टीवी एस्ट्रेडर वन ट्रेटी फाइव और हमारा जो निवली लॉंच हुआ है इन दोनों का आज कमपैरिजरन करेंगे किसका क्या फीचर्स है क्या किसका जादा है क्या किसका कम है कि दोनों ही बाइक से सेंट में आता है कि अब हम लोगों दिख रहे हैं अभी एक्स्ट्रीम ओं ट्रेंटी फाइव का थोड़ा सा कंदाम लेकिन ये स्रेडर 125 में जो जो कमिया थी उसमें वो फुल्फिल कर दिया गया है एक्स्ट्रीम 125 आर के अंदर तो आज हम लोग उस बारे में पूरा इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए बिना किसी देरी कि ये वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे हम लोग इंजिन को लेके ठीक है क्योंकि इंजिन बहुत ही माइने रखता है कितना पावर जनेरेट करता है कितना टॉल्क जनेरेट करता है उस पर डिपेंड करता है तो इंजिन दोनों का ही 125 सेगमेंट का है तो एंजिन का मैं बात करूँ तो TVS Radar 125 में 11.2 BHP का ये पावर जनेरेट करता है मैक्स पावर और जो हमारा Extreme 125 है वो हम लोग का 11.4 BHP का मैक्स पावर जो है वो जनेरेट करता है Extreme 125 है उसमें 10.5 Nm का टॉर्ज जो है वो जनेरेट होता है और दोनों में ही आपको 5-speed gearbox मिलता है और यहां पर इंजिन का बात आता है तो इंजिन का बात करो Extreme 125R है उसमें बस एयर कुलिंग सिस्टम है लेकिन TVS Radar 125 में एयर कूल और ओयल कूल दोनों का जो कूलिंग सिस्टम है वो मिलता है तो और यहां पर इंजिन का और और ओयल कूलिंग सिस्टम कैसे काम करता है उसके उपर एक अल्रीडी एक वीडियो में बना रखा है को अगर वो वीडियो देखना है तो मैं उसको वीडियो का लिंक जो है वह आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दे दूंगा तो अभी मैंने इंजिन का बा जादा हो जाएगा तो उससे कुछ फाइदा उतना होगा नहीं परफॉर्मेंस उतना च्छा निकल के नहीं आएगा लेकिन अगर आपका टो आपको बहुत ही जादा मट performance आपको निकाल के देगा तो वह बहुत ही ज्यादा मैटर करता है यहां पर जहां पर मुझे लग रहा है उस जगह पर रेडर बाजी माल लिया है अभी चला के तो देखना पड़ेगा Me Richter Extrem 125 आपर को तब जाके हम लोग को पता चलेगा प्रक्टिकल कितना क्या सही है क्या गनलत पर यहां पर मैं देख रहा हूं कि Extreme 125 का जो वेट है वह 136 kg ठीक है और यहां पर रेडर हम लोग का जो बाईक है ।क सवेट है 123 kg तो रेडर का वेट यहाँ पे कम है और एक टू पावर रिश्यू में मुझे जहां तक लग रहा है कि रेडर बाजी मार सकता है लेकिन बाकी का चीज जो है वो भी देखना पड़ेगा क्या-क्या इसमें एड किया गया है Xtreme 1P 25R में जो कि इसमें नहीं है धिए और इ cuál चीज यहांपे आप लोग देख सकते है यहां पर जो किक है वो नहीं है जो नहीं करते हैं इस वीडियो में वह सब नहीं तो तो इक स्ट्रीम 125 ऑर में किक दिया गया है जो कि इस मिधा दूं जो कि Extremom 125 के देखो लुक्स के हिसाब से मैं बोलूगा लुक्स के हिसाब से बहुत ही अच्छा एक्स्ट्रीम 125 जो है वह बहुत ही अच्छा किया गया है यह 125 सीरी सेग्मेंट में यह भी बहुत अच्छा जब निकल के आया था तो यह वाइक भी रेडर बहुत ही चला था क्योंकि ऐसा वियुच्छ लोकस के साथ और इतना टेक्नोलोजी है इसके साथ अच्छा बाइक नहीं निकला सा यह 125 सीरी सेग्मेंट में पर अभी फिर एक्स्ट्रीम 125 सीरी अच्छा शुक्राइब बहुत अच्छा लोक्त के साथ निकल के आया है वह भी बहुत अच्छा मुझे लग रहा है एक चीज मैं यहां पर दिखा तो जो यहां पर कमी था देखो 125 सेग्मेंट पर यहां पर LED DRL वगेरा LED headlamp और LED tail light ही मिलता है लेकिन एक चीज नहीं था LED जो कि है indicators indicators यहां पर बल भी दिखता था लेकिन extreme 125r में आपको LED indicator भी देखने को मिलता है तो यह बहुत ही अच्छा एक फीचर है जो कि मुझे भी personally बहुत अच्छा लगा है और एक चीज जो headlight है उसका headlight मुझे एकदम ही पसंद नहीं था इसके लिए मैंने यहां पर यह guard करके रखा है यहां पर उसका भी headlight मुझे बहुत अच्छा लगा तो style का बात करो तो वह अपना-पना choice होता है कि कौन सा bike आपको आपकी choice की साब से आपको अच्छा पुरा लग सकता है तो यहां पर और चीज जो कि है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहां पर देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वह ऐसा-सा दिया गया है ठीक है यह पुराना वाला मॉडल है नया वाला जो मॉडल है उसमें टीफ्ट डिस्पले भी मिलता है जो कि आपको एक्स्ट्रीम वाला में नहीं देखने को मिलेगा और उसमें थोड़ा बहुत फिचरिस्टिक और भी फीचर जो एड़ किये गये हैं वह एक्स्ट्रीम ऑन्ट्रीफाइव आर में नहीं है जो कि नियरस्ट फ्यूचर अप्ट दिखा देता है और आपका फोन के साथ करनेट करके आप बहुत सी चीजे कर सकते हैं तो वह सब आप एक्स्ट्रीम ऑन्ट्रीफाइव आर में नहीं कर सकते हैं लेकिन यहां पे आप लोग को यहां पे इको और पावर मोड का यहां पे देख सकते हैं इको पावर मोड का सिस्टम है जो कि उसमें नहीं है लेकिन जो कि उस सहाथ मैं भो लूँ कि यहां पे सामने तो आपका डिस्क दिया गया है ठीक है और टीछे है ड्रम ब्रेक है उसमें भी समय है Xiane 125r में भी से सामने डेस्क और फिछे ड्रम ब्रेक लेकिन उसमें ABS नहीं तकी 125 FC सेगमें इस बाईक नहीं था वो उसमें दिया गया है तो बहुत एक ज़रूरी चीज हो जाता है एक बाइक के लिए कोई भी बाइक हो ब्रेकिंग बहुत ज्यादा बैटर करता है और इसके बाद अब सकता है तो मैं जाथा कुछ बोलना नहीं चाता और बेस्जेशन है और बिच्ट जो कि स्प्लिट शेट यहां पर उस फ्लीट शेट मिला है इसमें भी शेट मिला है और सुमषोड़ेबल रहां बादा धा सब्सक्राइव टेखने लिए किसे का बाद एक बेक इसा क्या औ को जरूर वह रिव्यू करके दिखाऊंगा और एक चीज जो होता है सीथ हाइट बहुत ही मैटर करता है क्योंकि यहां पर देखो सीथ हाइट जो है उसकी वज़े से ग्राउंड क्लिरेंस जो है वह बहुत ज्यादा मैटर कर जाता है तिकि इस बाइक में मुझे एक प्रॉब तो इसका एक उपाय भी है इसको ठीक करने का जो कि मैं किसी और वीडियो में बताऊंगा रिडर का लेकिन जो एक्स्ट्रीम 125R है उसमें जो ग्राउंड क्लिरनेस है वो थोड़ा ज्यादा मिलता है आपको तो स्प्रीड ब्रेकर में आपका जो जो डबल स्टैंड है वो न जो एक्स्ट्रीम 125R है उसका है तो जिसका हाइट थोड़ा कम है वो यह बाइक ले सकता है यह अच्छा ओप्शन हो सकता है आपके लिए आपका पैर अच्छे से नुचे तक चला जाएगा लेकिन एक्स्ट्रीम 125R में थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकता है तो चलिए मिलते ह hacksya किसी और वीडियो में और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीच लाइब कर दिना और चैनल को सबस्क्राइब कर दिना ऐसी वीडियो के लिए तो चलिए मिलते हैं आपसे अनुज बीढ़ी और तब तक लिए जैहेंद बाय माय